नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हाजिर हूं मैं एक नई वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। और हमारे सामने एक बहुत ही सुंदर हथेली आपको दिखाई दे रही है। और सबसे पहले हथेली की अगर चमक पे चले जाते हैं तो हथेली की जो आभा है अपने आप में एक बहुत सुंदर कांतियुक्त आभा लिए हुई है। ऐसे जो व्यक्ति होते हैं अपने जीवन को बहुत ही आनंदपूर्ण तरीके से जीते हैं और धनवान भी बहुत सुंदर होते हैं। धन इतना होता है कि किसी से मांगना ना पड़े, हाथ ना फैलाना पड़े, भले ही करोड़पति अरबपति ना हो। दूसरी अगर हम बात करते हैं तो संघर्ष भी ऐसे लोगों के जीवन में रहता है। इस हथेली में एक सबसे बड़ी खूबी दिखाई दे रही है। इसमें दो चीजें हैं। देखिए, ये जो इनकी अनामिका है, सूर्य की उंगली बहुत बड़ी है। अगर ये उंगली इस उंगली से छोटी है, पूरी पिक्चर नहीं आई है, तो व्यक्ति समाज में मान, प्रतिष्ठा, यश पाने वाला होगा। और कहीं ना कहीं ऐसे जातक सरकारी नौकरी में अगर कोशिश करते हैं तो ये लोग कामयाब ज़्यादा होते हैं। मगर ये रेखा, ये जो उंगली है, इसके बराबर पहुंच जाती है। ये जो लास्ट में जो है दोनों उंगलियां ये बराबर होती हैं तो व्यक्ति थोड़ा अचानक धन आ जाए, इस तरफ ज़्यादा दिलचस्पी बढ़ जाती है, बहुत बढ़ जाती है, इस तरफ झुकाव बढ़ जाता है। तो इसके मैं उपाय दूंगा। वैसे ऐसे लोग हिम्मती स्वभाव के होते हैं, बहुत हिम्मती स्वभाव रहता है और मान प्रतिष्ठा बहुत सुंदर रहती है इन लोगों की। हथेली में अगर देखें तो बहुत सुंदर मंगल रेखाएं दिखाई पड़ रही हैं, बहुत सुंदर। ये रेखाएं धन रेखा भी हैं, ये धन भी देती हैं। ये मंगल पे उदय से होने से, मंगल के गुण आने से जमीन जायदाद से धन देती हैं, नाव या बोट हो, इन सब चीज़ों से बड़ा लाभ मिलता है। और ये दर्शा रही हैं आप प्रतिभा संपन्न और तीव्र मस्तिष्क के स्वामी होंगे। दूसरी बात, सोचने और समझने की जो शक्ति है वो अच्छी खासी आप में होगी। जीवन काल में जो निर्णय एक बार लेते हैं अंत तक निभाने का सामर्थ्य रखते हैं। और ऐसे व्यक्ति जो भी होते हैं जीवन में कोई एक उद्देश्य लेकर आगे बढ़ते हैं और जब तक उस उद्देश्य या लक्ष्य की प्राप्ति नहीं हो जाती है तब तक ये व्यक्ति विश्राम नहीं करते हैं। और आपका जो व्यक्तित्व है अपने आप में बहुत अच्छा प्रभावशाली होता है।
भाग्य की लकीर देखें, बहुत सुंदर जो है निकलती जा रही है, मणिबंध से ही निकल रही है और अपने स्व स्थान शनि पे जाती हुई नजर आ रही है। हथेली गुलाबी है, कांतियुक्त है, मुलायम है, बस फर्क रह गया है तो सिर्फ जो है इनका ये आधार एक ही जैसे नहीं है, कोई उठा हुआ है कोई बैठा हुआ। अगर ये आधार भी एक ही तरह का होता है और ऐसी भाग्य रेखा हो और ऐसी मंगल की रेखाएं हो, व्यक्ति अरबों में धन अर्जित करता है, अरबों में, करोड़ों में भी नहीं। मगर इतना होने पर भी जैसे हथेली की बनावट है, बहुत अच्छा नसीब इसको माना जाता है, व्यक्ति का बहुत अच्छा नसीब माना जाता है। वर्तमान की बात करते हैं, वर्तमान व्यक्ति को क्या दिखा रहा है। देखो, अगर स्वभाव की हम बात करें तो हथेली जो उंगली है इसके बीच में बहुत सुंदर योग की आकृति बनती नजर आ रही है। ऐसे व्यक्ति को अपने घर का सुख निश्चित ही मिलता है। अपनी मकान ये व्यक्ति अपनी कमाई से, अपनी मेहनत के पैसों से बनाते हैं या उनको पुश्तैनी घर मिलता है, पर मिलता जरूर है। दूसरी बात, इस तरह से उंगली का पहला भाग हो तो व्यक्ति के मन में बहुत सुंदर इच्छाएं रहती हैं और इच्छा पूर्ति के लिए वो सतत प्रयास करता है और काफ़ी हद तक अपने जीवन में उन इच्छाओं की पूर्ति भी करता है। दूसरी बात अगर हम देखते हैं, इनका जो तर्क की शक्ति है, ये अपना तर्क एक लॉजिक के हिसाब से देते हैं और ऐसे लोग जो होते हैं अपनी बातों को दूसरों को बेहतर ढंग से समझा पाते हैं। वर्तमान में देखें, सब कुछ बहुत सुंदर होते हुए भी सूर्य बहुत ज़्यादा कमज़ोर होने की वजह से, चाहे आप नौकरी कर रहे होंगे, चाहे आप व्यवसाय कर रहे होंगे, उसमें बहुत ज़्यादा विस्तार नहीं हो पा रहा है। जितना मेहनत कर रहे हैं, जितना परिश्रम कर रहे हैं, जिस तरह से चीज़ों को उभर के आना चाहिए उस तरह से चीज़ें उभर के नहीं आ पा रही हैं। उस मेहनत का, उस परिश्रम का पूरा श्रेय व्यक्ति को नहीं मिल पाता है और विस्तार काम का नहीं हो पाता है अगर सूर्य इस तरह से डाउन स्थिति में होता है तो। दूसरा, धन के मामले में आपकी भाग्य रेखा बहुत सुंदर है, अच्छा धन देगी, लगातार धन देगी और व्यक्ति कभी किसी से मांगेगा नहीं। घर का सुख, मकान का सुख और वाहन का सुख ऐसे व्यक्ति को निरंतर मिलता है और निरंतर जीवन में प्रगति की निशानी भी है। ये व्यक्ति उन्नति करता रहता है।
अगर बात करें धन का जो ग्रह होता है बृहस्पति, थोड़ा हल्के कम होने से धन की मात्रा में भी फर्क पड़ता है। व्यक्ति की जितनी इच्छा होती है कि मेरे पास धन आए, उससे कम ही उसके पास आता है। दूसरी बात देखें, यहाँ से एक बहुत सुंदर रेखा, निरंतर प्रगति की रेखा जाके और गुरु से युक्ति बना रही है। अगर गुरु पुष्ट अवस्था में हो जाता है तो व्यक्ति को विदेश से भी सुख मिलता है, विदेश से भी जो है धन के आगमन का स्रोत बन जाता है। अगर अभी की देखें तो ये रेखा इंगित कर रही है कि अच्छी राइटिंग स्किल्स भी है आपके पास और शिक्षा के क्षेत्र में अगर आप काम करें तो विदेश यात्रा का बहुत सुंदर मौका भी आपको मिलेगा। अगर हम ग्रहों की बात करते हैं, अगर यहाँ से देखा जाए, अगर ये रेखा पूरी नहीं आ रही है, अगर ये रेखा यहाँ से यूं जा रही होगी तो ये 2021 तक पुष्ट हो जाएगी। 2021 के मध्य तक व्यापार में अचानक सफलता की प्राप्ति होगी बहुत अच्छे ढंग से, क्योंकि राहु का प्रभाव बुध के गुणों को बढ़ा देगा। दूसरी अगर हम बात करते हैं तो एक रेखा इस तरह से जा रही है निम्न मंगल पे, भूमि से संबंधित, ठेकेदारी से संबंधित, सिविल इंजीनियर से संबंधित या रोड़ी बदरपुर ऐसी चीज़ों से संबंधित अगर काम करेंगे तो ये अचानक ही जो है आपको धन की स्थिति में ले आएगा और बहुत सुंदर धन आपको देगा। वैसे बुद्ध के अनुसार ये रेखा अगर पुष्ट हो जाती है तो जो भी व्यवसाय आप कर रहे हैं, आप बुद्ध से संबंधित ही व्यवसाय कर रहे हैं, उस व्यवसाय में अचानक लाभ की प्राप्ति होगी, बहुत बड़ी मात्रा में जो है 2021 के मध्य में होगी अगर ये रेखा पुष्ट बनती है तो। रेखा के ऊपर है, अगर रेखा पुष्ट बनती तभी योग बनेगा, अगर ये पुष्ट नहीं बनती तो योग नहीं बनेगा। दूसरा यहाँ पे समझने की चीज़ होगी, उसके बाद इसको देखना पड़ेगा। अगर ये पुष्ट अवस्था में हल्का भी आ जाता है, जितना इतना नहीं आता है, इतना नहीं आता है या इतना नहीं आता है, हल्का भी थोड़ा उभार आ जाता है, ये अपनी पुष्टता की ओर आने बैठ जाता है, तो निश्चित ही आपके व्यापार में तरक्की मिलेगी और व्यापार का विस्तार होगा। अब चलते हैं हम आपके ग्रह नक्षत्र क्या बता रहे हैं, उनकी ओर हम चलेंगे और उनसे आपकी स्थिति जानने की कोशिश करेंगे, वर्तमान में भी और आगे भी क्या दे रहा है, कैसा देगा। इससे पहले मैं अपने सभी उन व्यूअर्स से एक प्रार्थना करना चाहूँगा, एक विनम्र निवेदन करना चाहूँगा कि जिन व्यूअर्स ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जब ये वीडियो चल रही है इसके नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, आपको वो बटन दबाना है, साथ में घंटी का एक आइकन होगा उसको भी दबाना है, ऑल कर लेना है सबसे पहले महत्वपूर्ण वीडियो देखने के लिए। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आगे आप वीडियो की भावना में खो जाएंगे और लाइक करना भूल जाएंगे। देखिए, अगर हम बात करते हैं तो ये इनका जो है अंगूठा है और इसके नीचे के भाग को हम शुक्र कहते हैं। कला, साहित्य, सुख के लिए जो है और प्रेम और आकर्षण के लिए इसी पर्वत को देखा जाता है। सुंदर है, पुष्ट है और दिव्यता लिए हुए है। आप श्रेष्ठ होंगे, तेजस्वी होंगे, आपका चेहरा भी बहुत सुंदर होगा क्योंकि ये बहुत कांतियुक्त है। आपकी जो पर्सनालिटी होगी, आपका जो व्यक्तित्व होगा वो भी बहुत सुंदर होगा। सजने संवरने का नई चीज़ों के प्रति भौतिक सुख का कारक है तो भौतिक सुख भी बहुत अच्छा रहेगा। वर्टिकल लाइनें बहुत सुंदर तरीके से ऊपर की ओर जा रहे हैं तो अपने कार्य के प्रति जुझारूपन रहेगा, चेहरा भी सुंदर होगा। परिस्थितियां जैसे भी आ जाए उन परिस्थितियों से निपटने के लिए भी बहुत सुंदर जो है आपके अंदर क्षमता है। अगर हम इसको देखें, इसकी बहुत ज़्यादा महिमा होती है हमारे ज्योतिष में। ये आचार्य हैं, गुरु हैं। अगर पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इसको देखें तो ये दैत्यों के गुरु हैं। इनके अंदर एजुकेशन की क्वालिटी है और इनके अंदर गुरु होने की सामर्थ्य भी है। और ये शुक्र अच्छा हो हथेली में तो ये शुक्र जो है जीवन में सलाह देने का कार्य करता है, इसीलिए इसे ज्योतिष में गुरु कहते हैं। दूसरा, आपके जीवन में जैसा भी सुख हो, अच्छा सुख हो, बुरा सुख हो, चाहे जैसा भी सुख हो, उसके पीछे हमारे यही शुक्र देवता रहते हैं। चाहे वो शारीरिक सुख हो, चाहे वो मानसिक सुख हो, बिना शुक्र के पुष्ट हुए हथेली में सुख नहीं मिलता है। और तीसरी बात, वैवाहिक सुख। हमारे शुक्र को मैरिटल लाइफ का मालिक भी कहते हैं और कलत्र कारक भी कहते हैं। ये शुक्र आपकी हथेली में जो है पुष्ट अवस्था में है, उठा हुआ है, मजबूत है, ये आपका बेहतर है। ग्लैमर जरूर होगा आपके पास, चमक होगी।
बढ़िया घड़ी पहनना, बढ़िया पेन रखना, अच्छे जूता पहनना, अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी को बढ़ावा देना, अच्छे जूते पहनना, ये जो टेंडेंसी ये शुक्र से पैदा होती है, क्योंकि ये जो है हमारा ग्लैमर को अट्रैक्ट करता है। आपके अंदर आकर्षण की जो शक्ति है बहुत अच्छी मात्रा में है, बहुत सुंदर दिखते हैं, दूसरे लोग आकर्षित हो जाते हैं ऐसे व्यक्तित्व को देख के। और भौतिक सुख सुविधाएं भी ये आपको बहुत सुंदर रखेगा। थोड़ा सा रेखाएं ऊपर की और हैं, बारीक बारीक रेखाएं काट भी रही हैं। किसी न किसी विषय पर या जीवन में किसी न किसी चीज पे आप सोचते बहुत ज़्यादा होंगे, थोड़ा सा सोच ज़्यादा रहे हैं, विचार ज़्यादा कर रहे हैं। थोड़ा जिस हिसाब से धन का हिसाब होना चाहिए उस हिसाब से आपके मर्जी में नहीं है कि इतना आना चाहिए पर आ नहीं पा रहा है, उतना आएगा। सूर्य को पुष्ट करो, विस्तार होगा। और 2021 के मध्य तक अगर ये राहु रेखाएं पुष्ट होती हैं तो जीवन में अचानक ही जो है बढ़ोतरी के लाभ मिलेंगे, क्योंकि भाग्य रेखा आपकी बहुत सुंदर है, बहुत पुष्ट है, लग्जरियस देगा आपको। अगर हम आपके निम्न मंगल को देखें तो निम्न मंगल आपको ऊर्जावान बनाई हुई है, शारीरिक स्फूर्ति बहुत सुंदर है, व्यक्ति के अंदर बहुत सुंदर शारीरिक स्फूर्ति है। थोड़ा सा ये चिड़चिड़ापन और क्रोधीपन बना सकता है, छोटी छोटी बातों पे कभी कभी गुस्सा ज़्यादा आ सकता है, थोड़ा कंट्रोल में रहिएगा। अगर इसको देखें तो दोनों रेखाएं जो हैं आपस में इस तरह से वर्ग के भी निशान बना रहे हैं। भूमि भूमि से संबंधित चीज़ों का, अचल संपत्ति का जहां देखो तो बहुत अच्छा लाभ ये दिखाई दे रहा है, बहुत अच्छा लाभ। थोड़ा सा मानसिक परेशानी भी रहती है, हल्की चिंता बनी हुई है, कम करिएगा, क्योंकि ये थोड़ा संघर्षों को भी देती है, अभी पूर्ण नहीं हुई है तो वर्तमान में ये संघर्ष देती है हर क्षेत्र में, आर्थिक क्षेत्र में हुआ, मानसिक क्षेत्र में हुआ, किसी भी क्षेत्र में संघर्ष देती है। और जीवन रेखा इस तरह से चले और फिर इसी से बन के पीछे की ओर चले इस तरह से, तो व्यक्ति के जीवन में उतार चढ़ाव ज़्यादा आते हैं, हमेशा जीवन उतार चढ़ाव से रहता है। मस्तिष्क रेखा को देखें तो बहुत शार्प माइंड है, चंद्रमा से मस्तिष्क रेखा युक्ति बना रही है। व्यक्ति कल्पनाएं भी बहुत सुंदर करता है, बहुत अच्छी सोच रहती है और बौद्धिक स्तर ऐसे व्यक्तियों का बहुत ही बढ़िया रहता है, क्रिएटिव होता है ऐसा व्यक्ति। जीवन काल के लिए बहुत सुंदर योजनाएं ऐसा व्यक्ति बनाता है।
बहुत सुंदर है। यहाँ से हृदय रेखा देखें तो हृदय रेखा इस तरह से निकल रही है, थोड़ा सा जो है मंगल से युक्त बनाती है, तो थोड़ा दाम्पत्य जीवन के लिए थोड़ा अनबन रह सकती है मंगल के कारण, इसलिए थोड़ा सा जो है सजग रहना चाहिए। यहाँ पे भी एक चीज़ बना रही है तो थोड़ा सही जग स्थिति में अच्छे कार्यों को करेंगे, अच्छी उस पे जाएंगे तो व्यक्ति को कहीं ना कहीं जो है दूसरों का सहयोग बहुत अच्छा मिलता है। अगर इसको देखें तो लीडरशिप के गुण थोड़ा कमी है और मान सम्मान प्रतिष्ठा बहुत अच्छा रहेगा। व्यक्ति जो है हंसमुख होगा, थोड़ा साधारणता आ जाएगी। जो व्यक्तित्व शुक्र दे रहा है वो व्यक्तित्व जो है बृहस्पति नहीं दे पा रहा है, क्योंकि बृहस्पति ग्रह थोड़ा कमजोर स्थिति में है। तो ऐसे में धन के मामले में भी जितना शुक्र विलासिता दे रहा है उस हिसाब से धन नहीं आ पा रहा है, उस हिसाब से धन आना चाहिए। इसके लिए आपको बृहस्पति को ठीक करना होगा और कहीं ना कहीं जो है सूर्य को ठीक करना होगा। बीच वाली उंगली अच्छी भली लंबी है, बुद्धिमत्ता से काम लेते, विवेकी पूर्ण से काम लेता है ऐसा व्यक्ति, हिम्मत रखता हर चीज में, थोड़ा गंभीर स्वभाव ज़्यादा होता है। अगर ये चीज़ करें और इसमें इस तरह का मछली का अगर चिन्ह बन रहा है साफ सुथरा, तो व्यक्ति न्यायप्रिय होता, बेहद ही न्यायप्रिय होता है ऐसा व्यक्ति, और अनुशासित होता है, दार्शनिक होता है और रहस्यमय विद्याओं का ज्ञाता भी होता है, खोज करता है उस ओर, जैसे ज्योतिष हुआ, एस्ट्रोलॉजी जो आप कह रहे हैं, समुद्र शास्त्र हुआ, Hastrekha, ये चीज़ें, या मनुष्य की जो है बॉडी के पार्टों को जानना, चिकित्सा, ऐसी चीज़ों में जो है व्यक्ति जो है कामयाबी हासिल करता है। मगर तब पूर्ण तब होता है। इच्छा तो ये बहुत दे रहा है, कामयाबी मिलती दिखाई दे रही है, पर ये प्रतिष्ठित क्षेत्र जो है इसके पूर्ण होने से जो है व्यक्ति को फलादेश मिलता है, फल की प्राप्ति तभी होती है। और ऐसा व्यक्ति निश्चित ही जो है बहुत बड़ा खोजी होता है रहस्यमय विद्याओं का, और ज्ञाता भी होता है। और ज़्यादातर जो है जब विस्तार देने वाला ग्रह और जो गुरु का ग्रह है, जो शिक्षा देने वाला ग्रह है, वो अगर पुष्ट हो जाते हैं तो इस क्षेत्र में व्यक्ति जो है विश्व प्रसिद्ध हो जाता है, ज्ञाता हो जाता है, विद्वान हो जाता है। और ये व्यक्ति को जो है भाग्य स्थान में जो है मछली का चिन्ह होना व्यक्ति को क्रिएटिव भी बनाता है, भाग्यशाली भी बनाता है, और ऐसा व्यक्ति प्रतिष्ठावान भी होता है, यशस्वी भी होता है।
अगर ये उंगली देखें, अगर बहुत ज़्यादा लंबी है, बीच वाली उंगली के बराबर है, तो थोड़ा ये चाह पैदा करवाती है कि अचानक धन की प्राप्ति हो, चाहे शेयर मार्केट से हो, चाहे सट्टा से हो, किसी तरह हो, अचानक प्राप्ति हो। अगर ये इससे थोड़ा छोटी है, अपने हाथ को देखिएगा तो यश, मान, प्रतिष्ठा और सम्मान जो है समाज में बहुत अच्छा रहेगा। पर वर्तमान में सूर्य की स्थिति बहुत कमज़ोर है। इसकी स्थिति के कमज़ोर होने से जितना फैलाव काम को मिलना चाहिए उतना फैलाव नहीं मिल पा रहा है और जितने काम आपके सरलता से बनने चाहिए वो काम नहीं बन पा रहे हैं। छोटी उंगली देखें, बहुत अच्छी खासी लंबी है, बहुत सुंदर है और बुद्ध का पर्वत भी बहुत सुंदर है। ऐसा व्यक्ति हर कार्य को सोच समझ कर करता है, योजनाबद्ध तरीके से करता है। वाणी की शक्ति बहुत मधुर होती है, कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत सुंदर होते हैं। भौतिक सुख सुविधाएं शुक्र भी अच्छा दे रहा है, ये भी अच्छा दे रहा है। तो जीवन काल में भौतिक सुख सुविधाएं बहुत सुंदर रहेगा और व्यक्तित्व तो ये भी बहुत सुंदर दे रहा है, क्योंकि ये भौतिक सुख सुविधाओं को आपके व्यक्तित्व को ही बताता है। तो ये सुंदर व्यक्तित्व का मालिक है, पैकेजिंग का मालिक है, तो ये सुंदर व्यक्तित्व देता है। व्यक्ति को बहुत सुंदर होता है जिसका बुध पर्वत उन्नत हो। अगर आपके हम ऊपरी मंगल को देखें, पराक्रम बहुत है, ओजस्वी है, जिससे मिलते होंगे अपनी एक छवि छोड़ देते हैं। बहुत ही उत्साहवर्धक व्यक्ति ऐसा माना जाता है। दृढ़ निश्चय होता, दृढ़ता और संतुलन होता है। जीवन में कैसी भी परिस्थिति आ जाए व्यक्ति घबराता नहीं है, डट कर उस परिस्थिति का मुकाबला करता है। और अगर आपका चंद्रमा देख जाए तो बहुत खूबसूरत चंद्रमा है, आप भी खूबसूरत होंगे और साथ में खूबसूरत सोच के मालिक होंगे, खूबसूरत कल्पनाओं को, सुंदर कल्पनाओं को करने वाले होंगे। जीवन काल के लिए हमेशा पॉजिटिव सोचता है ऐसा व्यक्ति, नया नया आइडियाज सोचता है जीवन के लिए और उन आइडियाजों पे काम करने की क्षमता भी रखता है, कार्य भी करता है। वर्तमान में सूर्य थोड़ा कमज़ोर है और थोड़ा सा धन का देवता कमज़ोर है, तो इसलिए जितनी योजनाएं आप जीवन काल के लिए बना रहे हैं प्रैक्टिकली रूप से उनमें जो है उतना काम नहीं हो पा रहा है। बहरहाल आपकी हथेली को पूरा देखें कांति के हिसाब से तो सुंदर प्रतिष्ठा वाला हथेली है, सौभाग्यशाली हथेली है। वाहन का सुख, घर का सुख ऐसे लोगों को बहुत सुंदर मिलता है। निरंतर जीवन में प्रगति की निशानी है और एक सुंदर अलग प्रभावशाली व्यक्तित्व वाली हथेली है।
एक ओजस्वी की हथेली है। वर्तमान में अगर देखा जाए थोड़ा सा मानसिक परेशानी भी है, बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा कठिनाइयों के बाद भी थोड़ा कहीं ना कहीं अभाव की स्थिति है, थोड़ा सा गुस्सैला स्वभाव भी हो सकता है और थोड़ा जो है काम का जितना फैलाव होना चाहिए, जितना विस्तार होना चाहिए, वो थोड़ा उतना नहीं हो पा रहा है। थोड़ा सा मंगल के गुण ज़्यादा आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं दाम्पत्य जीवन में हल्का तकरार रह सकती है, उसको आपको ठीक करना होगा। भाग्य रेखा भी बहुत अच्छी है। राहु रेखाएं जिस तरह से चल रही हैं 2021 के मध्य तक बहुत अच्छे लाभ की स्थिति में आ रहे हैं। अगर सूर्य भी इस स्थिति में आ जाता है, बृहस्पति भी इस स्थिति में आ जाता है, तो बहुत बड़ा लाभ होने की उम्मीद है। बहुत सुंदर उपाय दे रहा हूँ, विधि के अनुसार करिएगा, दिए हुए टाइम तक करिएगा, निश्चित ही जीवन में बहुत बड़ी सफलता हासिल होगी। मैंने आपकी हथेली का रंग से लेके और आपकी हथेली की उंगलियों से लेके, अंगूठे से लेके, सभी ग्रहों से लेके उनका विश्लेषण करके आपको दे दिया है। इसके बाद भी आपके मन में कोई सवाल रहते हैं तो निश्चित ही मुझे व्हाट्सएप पे लिख लीजिएगा, मैं उनका आंसर आपको ज़रूर दूंगा और साथ में जो उपाय दे रहा हूँ उनको ज़रूर करिएगा।
तो एक छोटा सा विश्लेषण था। अगर आपको भी अपनी हथेली का विश्लेषण करवाना है तो दिए गए नंबर पे आप फ़ोन कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। हाँ, जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।